नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है JK ITI MANTRA YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम DRDO, UPPCL TG2 दोनों एग्जाम के लिए रीजनिंग के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर उपस्थित हुए हैं, जो रिसेंटली PGCIL की question paper में पूछे गए हैं। तो आप सभी को उन क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा रहे हैं। इससे पहले इंग्लिश के क्वेश्चन का सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा दिया है, आप DRDO and UPPCL की प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। इस वीडियो में हम मैथ्स और रीजनिंग के क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। ज़्यादातर क्वेश्चन रीजनिंग के हैं, तो आप इनको ज़रूर देखें, आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर करें। अपने फ्रेंड्स के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमें अच्छा रिस्पॉन्स मिले और हम आपके लिए रेगुलर इसी प्रकार की वीडियोज प्रोवाइड करवाते रहें। इससे पहले यदि आप नॉन टेक में कमज़ोर है या फिर नॉन टेक पार्ट आपका वीक है तो आप हमारी 750 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस की ई बुक ले सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। हमने 3 ई बुक जारी की है, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। पहली में 250 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, जिसमें मैथ्स, रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस और आपकी क्वेश्चन शामिल किए गए हैं सभी नॉन टेक पार्ट से। दूसरी ई बुक, ई बुक में 500 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं और तीसरी में 750 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। लिंक आपको दे रखा है, वहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आज के क्वेश्चंस की बात करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारी DRDO and UPPCL TG2 की प्लेलिस्ट पर ज़रूर विजिट करें। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, Pawan can do work in X in 5 days. Question केवल इंग्लिश में है क्योंकि पेपर इंग्लिश लैंग्वेज में था, लेकिन हम आपको हिंदी में एक्सप्लेन करके बताएंगे, तो आप चिंता न करें, आपको क्वेश्चन समझ आ जाएगा। Pawan can do work X in 5 days, तो कहा है कि पवन एक्स काम को, यानी कि काम की संख्या है एक्स, उसे 5 दिन में करता है। Work X and Y in 16 दिन, यानी कि एक्स और वाई दोनों काम को मिलाकर वह 16 दिन में कंप्लीट करता है। इसी प्रकार से प्रकाश के लिए कहा है, if Prakash can do work X in 10 days, यानी कि एक्स काम को प्रकाश करता है 10 दिन में।
तो बताइए how many days will Prakash do work Y alone, यानी कि अकेला वाई काम को कितने दिन में करेगा। तो इस क्वेश्चन को सोल्व करने का मैं बेसिक आपको तरीका बताने वाला हूँ। पहले देखिए एक्स काम को पवन कितने दिन में कर रहा है, तो आप कहेंगे पाँच दिन में, और एक्स और वाई दोनों काम को मिलाकर काम कर रहा है वह सोलह दिन में। तो एक्स की वैल्यू है पाँच दिन, और यदि आप इसमें इलेवन ऐड करते हैं तो सोलह आता है। इसका मतलब पवन है वो वाई काम को ग्यारह दिन में कर रहा है। आप इजीली इतना कह सकते हैं। आइए आगे बात करते हैं। आगे कहा है प्रकाश एक्स काम को दस दिन में, जहां पवन पाँच दिन में कर रहा था वहीं प्रकाश दस दिन में कर रहा है, यानी कि वो लेट कर रहा है या फिर एक काम को करने के लिए दुगना टाइम ले रहा है। तो वाई जब वाई काम को पवन ग्यारह दिन में करेगा तो प्रकाश दुगना टाइम लेगा, यानी कि बाईस डेज इसमें आंसर होगा। बाईस दिन का काम वाई काम को करने के लिए प्रकाश को बाईस दिन का समय लग जाएगा, क्योंकि प्रकाश की जो एफिशिएंसी है वो कम है। प्रकाश एक काम को करने के लिए दो दिन ले रहा है और पवन एक काम एक दिन में कर रहा है, आप ऐसा मान लीजिए, है ना। पवन जिस स्पीड से काम कर रहा है प्रकाश की स्पीड उससे आधी है, तो काम कम होगा और टाइम अधिक लिया जाएगा। जहां प्रकाश वाई काम को ग्यारह दिन में कर रहा है, वहीं पवन उस काम को बाईस दिन में कंप्लीट कर देगा। I hope यहां तक आपको किसी प्रकार का डाउट नहीं होगा। अच्छे से एक्सप्लेन किया है, बहुत इजी क्वेश्चन था। पीजीसीआईएल पावर ग्रिड का पेपर है, रिसेंटली कंप्लीट हुआ है। इसमें इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिले हैं। आईटीआई आधारित जितने भी एग्जाम होते हैं उनमें नॉन टेक पार्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ हम सभी पेपर्स के नॉन टेक पार्ट को सॉल्यूशन करवाते हैं। साथ ही नॉन टेक पार्ट सभी एग्जाम के लिए कॉमन होता है आईटीआई आधारित के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दे रखा है। What is the average of salary received according to the table given below, यानी कि इस टेबल में जो आपको सैलरी दे रखी है इसके अकॉर्डिंग आपको एवरेज निकालना है, यानी कि औसत निकालना है। यदि हिंदी लैंग्वेज में क्वेश्चन आता तो उसे औसत या फिर माध्य दोनों लिखा जा सकता है। तो इसका फॉर्मूला होता है संख्याओं का योग, आप लिख लीजिए एवरेज बराबर सम ऑफ नंबर्स और जो आपके टोटल संख्याएं होती है उनकी संख्या। तो आपका हो गया संख्याओं का योग बट्टा जो कितनी संख्याएं हैं वो आपको लिखनी है। तो संख्या तो आपको दे रखी है जनवरी से दिसंबर तक, यानी कि आपको बारह महीने दे रखे हैं, यानी कि आपको ट्वेल्व से डिवाइड करना है। संख्याओं का योग यानी कि जो सैलरी आई है उसको योग करना है, तो आप इजीली कर सकते हैं। दस, ग्यारह, बारह जो आपकी सैलरी है दस हज़ार, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह तक पहले है और फिर है आपकी पंद्रह, चौदह इस प्रकार से। तो आप एक बार ऐड करके उसे दो गुना कर दीजिए, इजीली आपकी जोड़ हो जाएगी।
जब आप संख्याओं का योग करते हैं तो इजी तरीका है, दस हज़ार से आप एक बार पंद्रह हज़ार तक कर लीजिए, फिर पंद्रह से दस हज़ार तक है, यानी कि आप दुगुना कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपके जो योग होगा वो आएगा डेढ़ लाख, यानी कि एक लाख पचास हज़ार। आप इजीली लिख लीजिए एक लाख पचास हज़ार। उसमें आपको बारह से भाग देना है क्योंकि संख्याओं का जो सैलरी है वो ट्वेल्व मंथ की है, यानी कि आपको बारह से डिवाइड करना है। ये डिवीजन आप करके देख लीजिए, आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी बारह हज़ार पाँच सौ इसका रहने वाला है एवरेज। इस फॉर्मूले को यूज करके आप इजीली किसी भी एवरेज का आंसर निकाल सकते हैं और नॉन टेक पार्ट में इजी क्वेश्चन ही आते हैं, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट जो आपको क्वेश्चन दे रखा है उसमें है x माइनस दो is a factor of x square. जो आपको इस प्रकार का साइन दे रखा है वो स्क्वायर के लिए लिखा है और इन्होंने क्वेश्चन में एक्सप्लेन भी कर दिया है the sign mean to the power, यानी कि जो पावर है, घात है, वो लिखी है एक्स स्क्वायर है। तो फॉर्मूला आपका है x square minus a x plus चार बराबर जीरो। एक्स माइनस दो इसका पावर है, तो जब देखिए एक्स माइनस दो बराबर जीरो है तो एक्स बराबर क्या होगा, तो आप कहेंगे एक्स बराबर दो हो जाएगा, क्योंकि माइनस दो है, इक्वल के उस साइड जाकर आपका प्लस का दो बन जाएगा। तो x की वैल्यू रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो आपको फॉर्मूले में इसका योग रखना है, यानी कि x की वैल्यू रखनी है। X की वैल्यू इजीली आप दो रख दीजिए, एक्स स्क्वायर यानी कि दो की स्क्वायर माइनस दो ए इंटू दो, एक्स की जगह दो, उसके बाद चार बराबर जीरो। जब आप दो की स्क्वायर करते हैं तो आएगा चार minus two a, minus two a plus चार बराबर जीरो। जब चार और चार आप ऐड करते हैं, दोनों प्लस के ऐड होंगे तो आठ हो जाएगा और जीरो के उस साइड जाकर आपके माइनस आठ हो जाएगा। तो एक बार मैं इसे मिटा कर लिख देता हूँ पूरी स्क्रीन पर कि अभी था माइनस दो बराबर आपके इधर आ जाएगा माइनस आठ, क्योंकि उधर प्लस की थी और इक्वल की दूसरी साइड जाकर माइनस की हो गई। आप इजीली माइनस से माइनस कट कर दीजिए, ए बराबर आपके आएगा आठ बट्टे दो यानी कि चार। बोलो किसी को प्रॉब्लम क्या? इजीली बस आपको जो मैथ्स का बेसिक यूज करते हैं आपको फंडामेंटल वही रूल्स फॉलो करने हैं, आप इजीली आंसर कर सकते हैं। और ये क्वेश्चन आपकी PGCIL recently पूछा गया है, तो आपके भी DRDO में ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। अब रीजनिंग के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है, आपको शायद क्वेश्चन दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि रीजनिंग के क्वेश्चन में जो डायग्राम बनाए जाते हैं वो छोटे होने की वजह से ये क्वेश्चन प्रॉपरली आपको दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। कह रहा है from the given answer figure select the one in which the question figure is hidden. तो आपको इस क्वेश्चन को पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं है। वैसे भी रीजनिंग के ऐसे क्वेश्चन जब भी आए तो आप इजीली इसमें कह रहा है तो आपको वो भाग सेलेक्ट करना है जो हिडन है। तो पहले आपको क्वेश्चन वाली देखनी, क्वेश्चन वाले में ऐसे दे रखा है ना, एक बार मैं थोड़ा सही से बना दूं क्या, ये लो, ये ऐसे और ऐसे इस प्रकार। अब बताना है ये तो आपको भाग शो कर रहा है क्वेश्चन आकृति में, आंसर आकृति में वो वाला भाग दिखाना है कि इसके पीछे क्या हिडन किया हुआ है। तो आपको सारों को मिलाना है कि ऐसा भाग किस में दिखाई दे रहा है। तो जब आप चौथी वाली को, अभी मेरे पास तो सीधे आंसर है तो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, लेकिन आप किसी में भी मिला कर देख लीजिए। इस देखिए इस आकृति में क्या दे रखा है, इस प्रकार से ये आपको बनाया है और उसके बाद ये वाला, तो इससे है ना उल्टा कर दिया, यानी कि इस प्रकार से है, इसको एक बार से किया है इसने ये वाला कर दिया है, यानी कि उल्टा करके यही वाली आकृति है जिसमें ये भाग हिडन करके आपको इतना दिखाया है। समझ गए ना। एक बार मैं फिर से कलर चेंज करके बता दूं, ये वाला भाग आपको दिखाया है और इतना भाग इसने हिडन कर दिया। तो आप इजीली पहचान कर सकते हैं कौन सा हिडन किया है, और ये आप आंसर भी कर सकते हैं क्योंकि आपको देखना ऐसा किस में मिल, मिल रहा है वो आपका आंसर होगा। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखा है, choose the pair similar to the pair given in the question figure. जो क्वेश्चन फिगर में आपको पेयर दे रखे हैं उसका सिमिलर आपको सेलेक्ट करना है, यानी कि उसी के पैटर्न में चेंज होता हुआ, उसी के रेशियो में चेंज होता हुआ आपको सेलेक्ट करना है। तो देखिए पहले क्वेश्चन में क्या दे रखा है, क्वेश्चन में इस प्रकार से पी बना हुआ है उल्टा, और फिर दूसरे में क्या करा है इसने इस प्रकार से बनाया है। तो आपको इसी के पेयर में देखना है। पहले तो दोनों खाली है, आप ये बात पकड़ लीजिए, यदि कि सिमिलर में होगा तो या तो दोनों खाली होंगे या दोनों भरे होंगे। तो इसमें एक खाली है एक भरा हुआ, ये आंसर नहीं हो सकता। अब देखिए इन तीनों में दो दो दोनों भरे हुए हैं, यानी कि ये तीनों आंसर हो सकते हैं। अब आपको दूसरी सिमिलरिटी देखनी है, क्वेश्चन आकृति में दे रखा है उसका एक का मुंह नीचे की तरफ है और दूसरे का मुंह यानी कि आप कह सकते हैं फेस ऊपर की तरफ है, यानी कि जो आंसर होगा उसमें भी एक ऊपर होगा एक नीचे होगा। पहले में ऊपर नीचे है लेकिन पहले भी हमने काट दिया, यानी कि ये आंसर होगा नहीं। अब दूसरे में देखिए इसमें दोनों ऊपर है और इसमें दोनों नीचे हैं, तो अब बताइए आपका आंसर कौन सा होगा। ऑप्शन को काटना सीखे my dear. Reasoning maths के क्वेश्चन यदि आपको फॉर्मूला याद नहीं है, तरीका नहीं पता है तो भी आप सही कर सकते हैं। बस आपको देखना होता है ऑप्शन को किस प्रकार से काट सकते हैं, आप इजीली आंसर को कर सकते हैं। अब देखिए आपके पास एक ही ऑप्शन है इस प्रकार से बना हुआ, जिसमें आपको ये कलर दे रखा है और फिर इस प्रकार से दे रखा है जिसमें आपके कलर है। बोलिए इसमें आंसर होगा क्या, यानी कि यही आपका आंसर है जिसमें सिमिलर फिगर ये वाली होगी। ऑप्शन नंबर सी सेलेक्ट कर सकते हैं। जब आप ऑप्शन को काटते हैं तो आपको आंसर इजीली मिल जाता है। ये देखिए आपकी स्क्रीन पर एक और question, find the number of square in the figure. ऐसे क्वेश्चन my dear exam में पूछे जाते हैं, त्रिभुज के आपको देकर पूछ लेते हैं। तो चलिए मैं आपको एक दो और बता देता हूँ। मान लीजिए ये त्रिभुज आया है, इसमें पूछता है आपके कितने हैं। ये त्रिभुज आया है, इसमें पूछता है कितने आपके त्रिभुज बने हुए, तो आपको क्या करना है, इसमें एक लिखना है, इसमें एक लिखना है और दोनों को जोड़ देना है। एक प्लस दो बराबर टोटल तीन त्रिभुज होंगे। इसमें देखिए एक लिख दो, दो लिख दो और तीन लिख दो, एक दो तीन आप ऐड कर दो, छः त्रिभुज होंगे।
इसी प्रकार से इसमें करना है, लेकिन ये त्रिभुज नहीं है तो स्क्वायर है और छोटी आकृति है तो आप इजीली कर सकते हैं। देखिए क्या है, कह रहा है कि स्क्वायर कितने हैं उसके नंबर काउंट कीजिए। तो स्क्वायर देखिए एक, दो, तीन और चार, चार ये स्क्वायर है। अब दूस-, देखिए मैं दूसरे कलर से आपकी स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, चार कलर तो ये हो गए। अब देखिए इनके अंदर एक एक और स्क्वायर बन रहा है। स्क्वायर यानी कि जिस चार वर्ग, हिंदी में कहें तो वर्ग, ये देखिए आपके तीन वर्ग अंदर की तरफ और बन रहे, यानी कि चार और तीन सात इसके अंदर वर्ग टोटल बने हुए हैं। आप सात की तरफ आंसर जाएंगे। चलिए देखिए इसको एक और एक्सप्लेन करने का तरीका है। अब कई ऐसे स्टूडेंट होते हैं कि सात तो हमें स्पेशली दिखाई दे रहे, कुछ एक दो हिडन भी तो हो सकते हैं। तो my dear देखिए सात से ऊपर कोई आंसर है क्या, यानी कि ऑप्शन भी सात हाईएस्ट है तो वो आपका आंसर हो सकता है। चार तो आपको सभी को दिखाई दे रहे हैं तो चार तो सबने किया होगा, लेकिन सात यदि आप ध्यान से इसे देखते हैं तो इसमें टोटल सात स्क्वायर। लास्ट का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फाइंड द वाटर इमेज। तो वाटर इमेज और क्लॉक वाले आंसर क्वेश्चन ये डीआरडीओ के एस टी बी के एग्जाम में भी आए थे, तो आपके भी आ सकते हैं। लास्ट तक देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। आपको एक इमेज दे रखी है, चलिए मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, और कहा है इसका वाटर इमेज सेलेक्ट कीजिए। वाटर यानी कि उल्टा बनेगा, जो ऊपर की साइड आपको दे रखा है वो आपको बनाना है नीचे की साइड। वाटर यानी कि जो आपके ऊपर होता है वो पानी में कैसा दिखाई देता है, उल्टा दिखाई देता है, यानी कि उल्टा प्रतिबिंब बनता है। तो देखिए इस प्रकार से आपको एक आकृति दे रखी है, ये वाली पकड़नी है और ये आपको देखना है नीचे किस आकृति में बन रही है। तो आप कहेंगे ये वा-, पहले वाले में ही ये इस प्रकार से है ना, ये देखिए ये वाला, और ये लाइन है, ये लाइन है, और ये है तो ये है, यानी कि इसका उल्टा पहले वाला ऑप्शन सही है। ये जो आपको दिखा रखा है डॉट डॉट, ये वाटर यानी कि पानी को दिखाया है। और थोड़ा मैं जूम कर दूं एक बार, नीचे वाले ऑप्शन भी देखिए, आप इजीली पहचान जाएंगे कि ये इनके आंसर नहीं हो सकते क्योंकि इनमें टूटी फूटी आकृतियां दे रखी है, लेकिन सही से जुड़ी हुई आकृति ऑप्शन नंबर ए में है तो वो आपका आंसर होगा। I hope आप ऑप्शन को काट कर भी आंसर देना सीख गए होंगे। आज की वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और ई बुक डाउनलोड करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं।